हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने वीवो Z1 X Android वाइल फोन में आप जो है वाइबरेट फोन नुट्फिकिशन सैटिंग को आपना डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि आफ कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये वाइबरेट फोन नुट्फिकिशन सैटिंग जो है डिसेबल होने के बाद इस सैटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आपे वीडियो का में श्टार्ट कर लेते था है सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में बटन को आपको tap करना है तो यह बटन आपका जो है ब्लैक कलर में इस तरीके से off हो जाएगा यानि कि setting यह आपकी disable हो जाएगी ठीक है अब यह vibrate phone notification setting जो है disable होने के बाद यह setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूँ देखिए दोस्तों आपके mobile phone पे अगर कभी भी notification आएगा तो आपका mobile phone जो है ना vibrate नहीं करेगा ठीक है आपका mobile phone notification की sound को create करेगा अगर आपने set कर रखे तो ठीक है लेकिन vibration है ना बिल्कुल create नहीं करेगा क्योंकि यह setting off करने के बाद आपके phone पे कभी भी notification आएगा तो आपका phone vibrate नहीं करेगा ठीक है तो इस setting जो इस तरीक से काम करेगी disable होने के बाद अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक short कर तरीका भी बता देता हूं आपके mobile phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page ना फिर से open करना है starting से setting page को open करिए setting page में आपको सबसे उपर यह option मिलेगा search icon का इससे select करना है और यहाँ पर आपको search पार में setting का name आपको टाइप करना है अगर आप यहाँ पर spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे यह option दिखाई नहीं देगा इस बात का आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे हम continue कर लेते हैं जब यह option नीचे की side में show हो जाता है तो इससे आपको select करना है इससे क्या होगा आपको mobile phone आपको directly setting में लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक शॉट कर तरीका भी बता दिया इस setting को डूल रहने का आपके mobile phone में